हालो अब्रीवान वेलकम टू माई चैनल वान का पीसा और इसमें बनाने वाली हो एक ब्यूटिफुल सी कुर्ती बेरी सिंपल से स्टैप्स में आपके साथ शेयर करूंगी अगर आप बिगनर हैं आपको सिलाई नहीं आती है तो आप इस तरह से कट कर सोते हो अपनी कुर्ती को तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले अफ तरह से म obsess को एडल करेंगे अ hasn't के साब से पूरा अगर आपको लूज रखना है तो आप लूज रख सकते हो अगर अपने फिटिंग कुर्ति के बरावरी आपको फिट रखना है तो उतना ही मा करना एक दम और दो इंच आपने एक्स्ट्रा आगे को रख लेना है बस ब्यूटिफुल सी और इसकी लेंथ हम य हम यहां से हटा लिया है और फिटिंग का एरिया है पुरा सेम भी ही टॉकि है है यहां से हम इसका आर्म हुल निकाल लेंगे अक्स्ट्रा पार्ट पूरा कट कर लेंगे तो ये मेरी दोनों कुर्ती के फ्रंट एंड बैक पार्ट इसमें से निकल चुके हैं अब हम इसमें से हटा लेंगे फ्रंट वाला पार्ट क्योंकि फ्रंट का नेक हम दूसरा बना रहे हैं तो बेक वाले पार्ट में हम तीन इंच के पर नेक बनाएंगे तो बहुत छोटा नेक है तो यहां से मैं नेक को ड्रॉ करूंगे तीन इंच पर दैन नीचे से भी तीन इंच थोड़ा सा गूल आई देदूंगी यह गूल नेक बन जाएगा अब हम कटिंग करेंगे और यहां पर आप से प्रेस करकी कर चिपका सकते हो मैंने नेक करे मेंदे तो यह इंसको प्रेशय में पूराम प्रह कर लेंगे यहांसेय को एक्सटा आधा इंच का रखते 17 इवह टिप लिप के लिए मैंने कुट्टी का बचा हुआ पाथ लिया है उसको मैंने four fold कर लिया है इस तरह से यह जहां से आपने arm hole लेना है उस side को arm hole की side में रखना है तो इस तरह से हम arm hole को इस पर draw कर लेंगे वेरी सिंपल तरीका है ये आर्म होल निकालने का बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका है बाजू कट करने का इस पर आदा इंच का मार्जन छोड़ते वे हम इस तरह से इसका आर्म होल को ड्रॉ कर लेंगे जहां पर इसकी फिटिंग आती है अब हमारी कितनी लेनी है यहां पर मैं टैन इंच पर ले रही हूं और आपको इसका कितना राउंड चाहिए यह को फाइव इंच पर राउंड चाहिए तैन इंच स्लिप की लैंड चाहिए तो मैं इतना मा कर लोंगी उसके बाद फिटिंग को हम मिलाएंगे इसके फाइव इ slip बन के ready हो जाएगी और आपको बस stitching देंगी करना है और नहीं भाव हम कुर त्वाफ ने से कुझां करब किरेक्षा सीधा थे लेंगे और जहां पर हम ने इसका accent कट पाड़े है उर इसके कार मार्म को को क्रीए करने वाहित म Pardon कि उसके बाद हमेरा से केल एसके अंदर को स्तिक वेडिंगे जे हम लगा का कुछ उथ स्टेजिंग करते हैं यहां पर मेरी कुर्थी पूरी प्रफेक्टली बन चुकी है और आप देख सकते हूँ यह एक ब्यूटिफुल सी कुर्थी बन गई है इस कुर्थी में मैंने राइट साइट में पॉकेट अटेज की है अगर आपने वीडियो नहीं देखिए तो लिंक म को थी उसके पॉकेट लगा सकते।